नमस्कार, ये पीबीएनएस की हिंदी सेवा है और आप सुन रहे हैं टुडे एन आई ऑन। PM Narendra Modi औपचारिक रूप से प्रवासी भारतीय दिवस सम्मेलन का उद्घाटन करेंगे, जिसमें इंदौर में मुख्य अतिथि गुयाना के राष्ट्रपति डॉक्टर मोहम्मद इरफान अली और विशिष्ट सम्मानित अतिथि सूरीनामा गणराज्य के राष्ट्रपति चंद्रिका प्रसाद संतोखी का संबोधन होगा। इंदौर में सुरक्षित, कानूनी, व्यवस्थित और कुशल प्रवासन के महत्व को रेखांकित करने के लिए एक स्मारक डाक टिकट सुरक्षित जाएं, प्रशिक्षित जाएं जारी किया जाएगा। पीएम मोदी इंदौर में भारत की स्वतंत्रता में हमारे प्रवासी स्वतंत्रता सेनानियों के योगदान को उजागर करने के लिए आजादी का अमृत महोत्सव भारतीय स्वतंत्रता संग्राम में प्रवासी भारतीयों का योगदान विषय पर पहली डिजिटल प्रवासी भारतीय दिवस प्रदर्शनी का भी उद्घाटन करेंगे। केंद्रीय वाणिज्य और उद्योग मंत्री Piyush Goyal Bharat US trade policy forum में भाग लेने के लिए न्यूयॉर्क और वॉशिंगटन डीसी की तीन दिवसीय आधिकारिक यात्रा पर जाएंगे। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह नई दिल्ली में विदेशी दूतों को एरो इंडिया 2023 के चौदहवें संस्करण के बारे में जानकारी देंगे। केंद्रीय मत्स्य पालन, पशुपालन और डेयरी मंत्री पुरुषोत्तम रूपाला मेघालय के दक्षिण पश्चिम गारो हिल्स जिले के दो दिवसीय दौरे पर होंगे। वे अधिकारियों और हितधारकों के साथ अम्पाती दक्षिण पश्चिम गारो हिल्स में भारत सरकार की विभिन्न प्रमुख योजनाओं की समीक्षा बैठक की अध्यक्षता करेंगे। भारत के 28 राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों के 242 जिलों में प्रधानमंत्री राष्ट्रीय शिक्षुता मेला आयोजित किया जाएगा। डिजिटल वित्तीय समावेशन, प्रेषण लागत और एसएमई क्षेत्र के लिए वित्त की उपलब्धता के सिद्धांतों पर ध्यान केंद्रित करने के लिए भारत की जी ट्वेंटी अध्यक्षता के तहत पहली G twenty global partnership for financial inclusion बैठक 9 से 11 जनवरी को कोलकाता में आयोजित की जाएगी। 2023 में तमिलनाडु विधानसभा का पहला सत्र चेन्नई में राज्यपाल आर एन रवि की पारंपरिक अभिभाषण के साथ शुरू होगा। सर्वोच्च न्यायालय पिछले महीने दिए गए दिल्ली उच्च न्यायालय के उस आदेश के खिलाफ सरकार की अपील पर सुनवाई करेगा, जिसमें रिलायंस इंडस्ट्रीज, बीपी एक्सप्लोरेशन और निको रिसोर्सेज द्वारा केंद्र के खिलाफ शुरू की गई मध्यस्थता की कार्रवाई को रोकने से इनकार कर दिया गया था, जिसमें केजी डी सिक्स ब्लॉक में प्राकृतिक गैस की खोज से जुड़े 400 मिलियन डॉलर की लागत वसूली विवाद पर कार्रवाई की गई थी।
बसों से विज्ञापन हटाने के केरल उच्च न्यायालय के निर्देश के खिलाफ केरल राज्य सड़क परिवहन निगम की याचिका पर सुप्रीम कोर्ट सुनवाई करेगा। देश भर में छलपूर्वक धर्मांतरण होने का दावा करने वाली याचिका पर सुप्रीम कोर्ट सुनवाई करेगा। बिहार जहरीली शराब त्रासदी की एसआईटी जांच की मांग वाली याचिका पर सुप्रीम कोर्ट आज सुनवाई करेगा। दिल्ली हाईकोर्ट दिल्ली में 2020 के दंगों के पीछे कथित साजिश से संबंधित यूएपीए मामले में जेएनयू छात्र शरजील इमाम की जमानत याचिका पर सुनवाई करेगा। तेलंगाना उच्च न्यायालय विधायकों की खरीद फरोख्त के प्रयास मामले की जांच सीबीआई को स्थानांतरित करने के एकल न्यायाधीश के आदेश को चुनौती देने वाली राज्य सरकार की अपील पर सुनवाई करेगा। कपड़ा आयुक्त रूप राशि मुंबई में दो दिवसीय कपड़ा मेले का उद्घाटन करेंगी। लुल्लू बोलगट्टी कन्वेंशन सेंटर कोच्चि में विकिरण प्रौद्योगिकी सतत विकास के लिए चुनौतियां और अवसर पर चार दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन आयोजित किया जाएगा। MVIRDC world trade centre Mumbai की अंतर्राष्ट्रीय व्यापार अकादमी विदेश व्यापार में स्नातकोत्तर डिप्लोमा के अपने छियासठवें बैच की शुरुआत करेगी। दक्षिण एशियाई एस्ट्रो फेडरेशन की बैठक नेपाल की राजधानी काठमांडू में आयोजित की जाएगी। और जेएनटीयू के काकीनाडा में दक्षिण क्षेत्र inter university kho kho tournament शुरू होगा। देश और दुनिया की सभी बड़ी खबरों के लिए जुड़िए प्रसार भारती न्यूज सर्विस से। धन्यवाद।